चलिए देखते हैं सेट 2024 में हिस्ट्री का कट ऑफ क्या हो सकता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि 2017 में कट ऑफ क्या गया था। ये 2017 का कट ऑफ है, इसमें अनरिजर्व या सामान्य अभ्यर्थियों का कट ऑफ पैंसठ दशमलव शून्य छः एक सात और इसमें केवल चौवालीस अभ्यर्थी पात्र हुए थे। ओबीसी की बात करें तो इसका कट ऑफ गया था fifty nine point two five zero nine, उनसठ दशमलव दो पाँच शून्य नौ और केवल ग्यारह अभ्यर्थी पात्र हुए थे। एससी में बात करें तो बारह अभ्यर्थी पात्र हुए थे और कट ऑफ गया था तिरपन दशमलव छः आठ एक एक। एसटी में कुल चौंतीस अभ्यर्थी पात्र हुए थे, जिसका कट ऑफ गया था छियालीस दशमलव सात चार छः छः। P W D U R में चार अभ्यर्थी पात्र हुए हैं और कट ऑफ गया है उनचास दशमलव सात एक छः शून्य। ओबीसी में बात करें पी डब्ल्यू डी में तो एक अभ्यर्थी पात्र हुए हैं और इसका कट ऑफ सैंतालीस दशमलव तीन नौ पाँच चार के करीब गया है। और एसटी में तो नहीं हुआ है, एससी में हुआ है, इसका भी कट ऑफ लगभग सैंतालीस दशमलव तीन पाँच तीन एक और केवल एक अभ्यर्थी पात्र हुए हैं। इस प्रकार केवल 107 अभ्यर्थी इस समय एलिजिबल हुए थे 2017 में। चलिए अब बात करते हैं 2018 का कट ऑफ। यहाँ पर हम देखें तो कट ऑफ जो है लगभग 60 के आसपास गया था 2017 में, 60% के आसपास गया था। अब देखते हैं 2018, ये हिस्ट्री का है, इसमें यूआर का गया था लगभग 60 के आसपास, 60 के आसपास कट ऑफ गया था। ओबीसी का लगभग उनसठ के आसपास ही रहा होगा और एससी का चौवन के आसपास। ये तीनों नहीं था हमने जब डाउनलोड किया तो। अब देखते हैं एसटी का जो कट ऑफ गया है वो इकचालीस दशमलव आठ पाँच चार और पचास कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए थे, मतलब एलिजिबल हुए थे, पात्र हुए थे। P W D U R में पाँच अभ्यर्थी पात्र हुए, जिसका कट ऑफ इकचालीस दशमलव एक आठ सात। P W D O B C में दो अभ्यर्थी पात्र हुए, कट ऑफ गया उनचालीस दशमलव आठ छः एक। इस प्रकार कुल एक सौ इक्यावन अभ्यर्थी पात्र हुए। तो इसमें लगभग हुआ होगा पचास से अधिक और ओबीसी में लगभग पच्चीस और इसमें लगभग बाईस के आसपास ऐसा हुआ होगा। और कुल जो अभ्यर्थियों की संख्या हुई वो हुई एक सौ इक्यावन।
चलिए अब देखते हैं 2019 का कट ऑफ हिस्ट्री के लिए क्या रहा। यहाँ देखो कट ऑफ जो है डाउन हो गया। कैसे डाउन हो गया? पहले में था बैसठ के करीब, दूसरे में साठ, मतलब 2018 में साठ के करीब, और 2019 में अचानक गिर गया है। इस बार भी गिरेगा, इस बार भी क्वेश्चन आसान नहीं था। तो रिजर्व का कट ऑफ गया बावन दशमलव शून्य सात जीरो और पचपन अभ्यर्थी यहाँ पर पात्र हुए, एलिजिबल हुए। ओबीसी में संख्या और घट गई उनचास दशमलव तीन पाँच शून्य और अभ्यर्थियों की संख्या चौदह हो गई। फिर एससी में सैंतालीस के आसपास गया और सोलह संख्या संख्या सोलह हो गई। एसटी में इकचालीस के आसपास संख्या बत्तीस रही। तो हम देख रहे हैं कि कट ऑफ जो है नीचे गया और अभ्यर्थियों की संख्या 126 रही। पिछले बार कितनी थी? एक सौ इक्यावन। अभ्यर्थी की संख्या नीचे गई। अब इस बार क्या होगा? अभ्यर्थी की संख्या ऊपर जाएगा, कट ऑफ भी ऊपर जाएगा, क्योंकि बावन से तो ऊपर जाएगा, तो हम कह सकते हैं छप्पन के आसपास, छप्पन से साठ के बीच इस बार कट ऑफ रहेगा। लेकिन अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ जाएगी, क्योंकि इस बार ज़्यादा अभ्यर्थियों ने सेट की परीक्षा में बैठे हैं। अब आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि कट ऑफ जो है क्वेश्चन पेपर के ऊपर डिपेंड करता है और परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या के ऊपर निर्भर करता है। इस बार लगभग पेपर में साठ प्रतिशत से अधिक अभ्यर्थी बैठे हुए हैं। अब इसका छः परसेंट आप मोटा मोटा ले लो तो बहुत लोग बैठे थे, तो 126 के जगह में लगभग 160 के करीब आएंगे, तो यहाँ पर कैंडिडेट की संख्या बढ़ जाएगी। हालांकि कट ऑफ थोड़ा ऊपर जाएगा क्योंकि बावन से तो ऊपर जा सकता है। तो इस प्रकार कट ऑफ जो रहेगा इस बार का यू आर के लिए छप्पन से साठ के बीच, ओबीसी का रहेगा दो प्रतिशत कम रह सकता है, तो चौवन से अंठावन के बीच, एससी का लगभग इक्यावन के आसपास और एसटी का जो है चौवालीस के आसपास, ऐसा कट ऑफ रह सकता है। तो आप देख लीजिएगा आपका इतने के बीच में आ रहा है कि नहीं, नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और साथियों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।